जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे Class 8 का 2.3 का क्वेश्चन फर्स्ट। अब देखिए, इसमें हमें इक्वेशन दी गई है, पहले हमें इसे सॉल्व करना है और फिर हमें प्रूव भी करना है कि जो हमारी वैल्यू आई है वो सही है या नहीं है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, हमारा ये पहला जो समीकरण है three x is equal to two x plus eighteen. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले टू एक्स को हम उस तरफ ले जाएंगे। तो क्योंकि यहाँ प्लस का है तो इस तरफ एल एच एस पे आके ये माइनस टू हो जाएगा, minus two x is equal to eighteen. ठीक है, अब क्या करेंगे हम, तीन में से दो, तीन एक्स में से दो एक्स माइनस किया तो आया one x is equal to eighteen. तो इस तरह से हमारी एक्स की वैल्यू आ चुकी है। अब हमें इसे साबित करके बताना है कि जो हमारी वैल्यू आई है वो सही है या नहीं है। तो वो कैसे होगा, एल एच एस और आर एच एस, यानी कि यहाँ एल एच एस और आर एच एस में दोनों जगह हमें एक्स की वैल्यू को पुट करना है। देखिए ऐसे, ये देखिए, ये एल एच एस है और ये आर एच एस है, तो दोनों जगह हम एक्स की वैल्यू को पुट कर देंगे। देखिए मैंने कर दिया तीन x is equal to two x plus eighteen. तो हमारी एक्स की वैल्यू क्या आई है, एटीन। तो ये देखिए तीन एक्स, तीन गुणा एक्स है तो तीन गुणा अट्ठारह, दो एक्स है तो दो गुणा अट्ठारह प्लस अट्ठारह। ठीक है, अट्ठारह तिया चौवन, अट्ठारह दूनी छत्तीस, एटीन का एटीन। तो ये देखिए चौवन, छत्तीस प्लस एटीन चौवन। तो इस तरह से हमारा एल एच एस और आर एच एस बराबर आ चुका है। इसका मतलब जो एक्स की वैल्यू आई है एटीन, वो हमारी वैल्यू बिल्कुल करेक्ट है। चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ। Question number two, five t minus three is equal to three t minus five. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, टी की वैल्यूज़ को एल एच एस पे ले जाएंगे। तो थ्री टी प्लस का था, इस तरफ आके माइनस का हो गया। फिर हम माइनस थ्री को आर एच एस ले गए, राइट हैंड साइड पर ले गए, तो ये माइनस थ्री था तो ये प्लस थ्री हो गया। ठीक है, अब इसे हम सॉल्व करते हैं। पाँच टी में से तीन टी को माइनस किया तो आया टू टी, पाँच में से तीन को माइनस किया तो आया माइनस टू, क्योंकि बड़ा नंबर हमारा माइनस का है। ठीक है, अब देखिए ये दोनों यहाँ पर गुणा हो रहे हैं तो इस तरफ आके ये भाग हो जाएगा। ठीक है, माइनस दो माइनस दो, दोनों टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू पे कैंसिल हो गए, तो हमारे पास आया माइनस वन, यानी कि टी की वैल्यू आ गई माइनस वन। ओके, अब हम क्या करेंगे, जो t की वैल्यू आई है उसको हम अपने समीकरण में पुट कर देंगे। तो ये हमारा एल एच एस है और ये हमारा आर एच एस है। T की वैल्यू आई है माइनस वन, ओके। तो t की वैल्यू को हम यहाँ पुट कर देते हैं। देखिए पाँच टी यानी कि पाँच गुना t minus one minus three, three t यानी कि थ्री गुणा टी, तो थ्री की थ्री का थ्री और टी की वैल्यू माइनस वन, ठीक है, माइनस फाइव। अब हम इसे सॉल्व कर लेंगे। देखिए कैसे करेंगे, फाइव वन ज़ा फाइव, माइनस का minus minus three, three one ज़ा थ्री, क्योंकि ये माइनस है इसलिए यहाँ माइनस और माइनस फाइव का फाइव, ठीक है। आगे क्या करेंगे हम, माइनस माइनस प्लस, तो पाँच और तीन आठ, लेकिन निशान हमेशा बड़े नंबर का, माइनस माइनस प्लस, तो पाँच और तीन आठ, माइनस आठ, निशान हमेशा बड़े नंबर का। तो ये देखिए ये हमारा साबित हो हो चुका है एल एच एस बराबर आर एच एस। इसका मतलब जो हमारी टी की वैल्यू माइनस वन थी वो बिल्कुल करेक्ट वैल्यू थी। तो इस तरह से यहाँ हमारा क्वेश्चन नंबर टू ख़त्म होता है। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।